दोस्तों आज की इस वीडियो में हम review करने वाले हैं एक LG की 6.5 kg की fully automatic top load washing machine का जो कि मैंने recently flip card किसे खरीदी थी तो इस वीडियो में पूरा completely हम जानेंगे उसके demo और installation के बारे में भी और उस process के बारे में भी जानेंगे जो कि मैंने replacement के लिए follow की थी तो आप में से काफी सारे जने online shopping करने से पहले ये चीज़े सोचते हैं कि अगर हमारा product damage आगिया तो हम क्या करेंगे तो हाल ही में ऐसा ही किसा मेरे साथ भी हुआ है तो चलिए जानते हैं पूरी इस process को कि कैसे कैसे क्या क्या हुआ था और कैसे मैंने इसका replacement भी करवाया है और साथ में पूरी complete details बताऊँगा मैं आपको और जो मुझे discount मिला था actual क्यों मैंने online purchase किया इस washing machine को यह भी मैं बताऊँगा तो वीडियो को last तक देगीगा miss बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि यह अगर आपको एक नया buying decision लेने वाले हैं तो आपके लिए काफी important है साथ ही अगर आपको directly demo और installation देखना है तो मैंने time stamp add कर दिये हैं पूरी वीडियो के उपर तो आप देख सकते हैं जो particular section आप देखना चाहते हैं कि आपको सीधा demo और installation देखना है इस वीडियो के end में बताने वाला हूँ तो पूरी वीडियो को देखिएगा पूरा complete review करेंगे हम इस washing machine का तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि मैंने इस washing machine को क्यो लिया इस particular model जो कि मैं आपको बता रहा हूँ इसी model को मैंने क्यो purchase किया तो इसके कुछ factors है जिनको मैंने consider किया था जो कि मैं अपनी washing machine buying guide में भी बताता हूँ जैसा कि मैंने आपको बता रहा है कि different budget wise जो different products है उसके लिए appliances के लिए मैंने मेरी website पर भी list available करवाई हुई है जिसको मैं regular update करता रहता हूँ तो वहाँ मैंने आपको बता रखा है कि क्या-क्या factors आपको देखने होते है तो चलिए बात करते हैं कि मैंने इस washing machine के अंदर ऐसा क्या special देखा था तो पहली जो चीज है जो कि मैंने सबसे मेरा जो deciding factor था वो ये था कि मुझे brand LG ही लेना था इसका reason ये है अगर देखा जाए पूरे पेन इंडिया के अंदर LG की जो service center है वो काफी ज़्यादा है तो अगर मैं इसको compare करूँ किसी और brand से तो उसके service center मिलने में और service में कुछ issues आ जाते तो इसलिए मैंने LG brand को prefer किया जो कि एक commonly well known brand है और जो की काफी अच्छी brand value रखता है अपने particular products को लेकर second अगर हम बात करें जो हमारा deciding factor रहा तो वो second deciding factor ये था कि इस washing machine के उपर हमें 2 year की complete product warranty मिलती है और 10 years की इसकी जो motor है उस पर भी warranty मिलती है 2 plus 10 की जो ये warranty है तो काफी कम brands है जो इसको offer करते है और LG उनी में से एक है तो इसलिए इस reliability को देखते हुए कि 10 साल तक तो अपनी motor की भी warranty company ले रही है तो 10 साल तक हमारे इस product का कुछ नहीं बिगडने वाला तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि एक appliances जो होते है वो एक long term investment होते है तो इसके अंदर आप अपनी best value for money product को भी choose कीजिए और साथ में यह भी देखिए कि आपको particular जो product है उसके features भी कैसे मिल रहे है और उसके service वगेरा भी कैसी मिल रही है अगर हम third हमारा deciding factor बताते है तो third deciding factor यह है कि हमारे यहाँ पर daily use होती है washing machine तो daily use के अंदर आपको एक compact जिसका small tub size हो इस type की washing machine चाहिए होती है और अगर मैं generally देखा जाए तो 4 लोगों से 5 लोगों की family तक आपको 6.5 kg जो washing machine है अगर आपके daily use होता है तो आपके लिए वो enough होती है अगर week में 2-3 बार भी आप use करते है तो enough होती है वह जो capacity है 6.5 kg इसलिए मैंने इसको decide किया है अब अगर हम बात करें next deciding factor जो की 4 deciding factor है जो की है inverter technology इस washing machine के अंदर आपको inverter technology मिलती है और मैं आपको बोलूँगा कि आप अगर किसी washing machine में inverter technology वाली washing machine नहीं ले रहे तो आप बिल्कुल गलती कर रहे है क्योंकि आपको जो inverter technology वाली जो brand की जो कोई भी आपके products होते है तो inverter के अंदर आपको 50% अप टू 50% तक की energy saving होती है कैसे energy saving होती है मैंने मेरी website पर भी बता रखा है और मैं अभी वीडियो में बताता हूं इसके अंदर आपका variable speeds पर different rpms पर आपकी जो motor होती है या अगर AC की बात करें तो आपका compressor होता है वो run हो सकता है इसलिए आपकी जो energy saving हो जाती है और इसलिए हम inverter जो technology है उसको prefer करते हैं ये मेरा fourth deciding factor रहा है और दोस्तों अगर मैं fifth point की बात करूँ तो जो fifth point है वो मेरा सबसे easy to use चाहिए थी मुझे जिसमें मैं एक button को अगर कोई भी press करें मैं किसी को भी अगर गर पर किसी को भी बोलू तो वो एक button press करें और washing machine start हो जाए basically होता ये है कि fully automatic washing machine के अंदर हम थोड़ा जादा features वाली washing machine तो ले लेते हैं लेकिन उसको operate नहीं कर पाते हैं और जो हमारे family members होते हैं वो इतना easily उसको operate नहीं कर पाते हैं और उसके बाद उन्हें ऐसा लगता है कि fully automatic washing machine एक trouble है तो ऐसा नहीं है easy to use जो अगर feature होगा तो आप easily कोई भी इस washing machine को use कर पाएगा तो ये जो deciding factors थे इनके basis पर मैंने इस washing machine का buying decision लिया अब देखते हैं कि मैंने इस washing machine को कितने रुपए में खरीदा तो जैसा कि आप देख सकते हैं आपकी screen पर कि मैंने अपना flip card का जो order है जिसके अंदर 13,599 के करीब की जो ये price आ रही है इतने में मैंने इस product का जो purchase order किया था और इस order के उपर particularly जो मेरा discounted जो था उसके अंदर मुझे ये था कि मुझे debit card के थुरू EMI option की use करना है तो जिसके तयात मेरे 200-300 रुपए extra लगे थे तो around 13,800 रुपए के अंदर मुझे ये जो washing machine है इसकी costing पड़ी तो ये जो costing है ये काफी minimum costing है क्योंकि इस washing machine की अगर market price अगर आप पता करते हैं तो आपको 16,000 से कम के अंदर ये washing machine जनरल ही नहीं मिल पाती है तो इसलिए online buying decision मैंने लिया कि इसको online ही buy करते हैं आप चाहे तो offline भी किसी भी particular product को buy कर सकते हैं लेकिन online cross check जरूर कर ले price को क्योंकि अगर आपको जहां पर आपको value for money deal लिख लगती है वहीं पर आपको purchase made करनी चाहिए तो इसलिए आप online भी check करें किसी भी particular product की price अब अगर आता है आपका doubt की sir अगर हमारा जो washing machine है या particularly कोई भी product है वो अगर damage आ जाता हो तो क्या कर सकते हैं तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ है particularly अगर मैं बात करूँ इस washing machine की तो मेरे जो washing machine का जो order था वो जब मेरे पास deliver हुआ तो इसका जो drum था वो damage था लेकिन मुझे particularly judge नहीं हो पाया जब delivery आई तो हम लोग judge नहीं कर पाये कि इसके अंदर कोई भी दिक्कत है तो particular delivery जो person है वो उस product को deliver करके चला गया और उसके बाद हमें पता चला कि actual में हुआ ये कि उसके बाद installation आपका brand की तरफ से schedule होता है अगर आप particularly कुछ जो verified seller से उनसे अगर आप shopping करते हैं तो आपको particular brand से message आ जाता है delivery के दिन ही कि आपकी जो particular installation कब installation आपका schedule किया गया तो जब installation person आया था तो उसने मुझे एक इसके अंदर damage बताया है कि जो इसका जो ड्रम था उसके अंदर कुछ particular band वगरे था जो कि एक manufacturing defect के अंदर आता है इसके अंदर flip card की या delivery partner की कोई गलती नहीं है तो उन्होंने बताया particularly कि यह यह इसके अंदर problem है तो इस problem को देखते हुए इस washing machine के अंदर manufacturing defect में आता है तो अगर आप particularly वापिस से hand to hand बताते हैं तभी आपका replacement हो पाता है तो online में भी आपको 10 days मिल रहा है जिसके अंदर आप use करके satisfied हो जाई है कि आपके particular product के अंदर कोई भी कमी तो नहीं है तो इस तरह से जब वहाँ आपर installation के time पर ही कमी पता जल गई तो उस installation गाई ने जो किया किया था काफी humble था और उसने काफी अच्छे से मुझे समझा दिया कि इसका जो procedure है वो यह है कि इसके लिए पर्टिकुलर्ली उसने एक job sheet ते है कि जो कि मैं आपको screen पर बताने वाला हूं तो इस job sheet की ताथ आप देख सकते हैं कि उन्हों है replacement के लिए एक उनकी तरफ से भी request प्लेस कर दी कि इस particular प्रोड़क्ट जो है वो damaged रिसीव हुआ है तो वह जो request है वह process हुई और इधर से मैंने भी अपना replacement का request डाल दिया साथ में यह जो job sheet थी वह attach कर दी कि मुझे यह particular washing machine को replace करवाना है तो ऐसा सब करने के बाद हुआ यह कि जो नई washing machine थी वह वहां से already ship कर दी गई जैसे ही मेरी request रिसीव हुई उसके एक दिन के अंदर इसको पूरा complete process करके और नई washing machine को वहां से रवना कर दिया गया और जो पूरानी washing machine है उसको तब ही pick किया गया जब नई washing machine delivery हुई थी तो ज्यादा कुछ time नहीं लगा था hand to hand जब आपका इस तरह से order जो है वह आगे से ship हो गया है और उसके बाद फिर आपके पास particularly washing machine इस तरह से deliver होने आती है तो आप देख सकते हैं कि मैं कैसे उन्होंने पहले ओल्ड washing machine को चेक किया कि हाँ इसके पर्टिकुलर क्या फोल्ड था इसके फोटो वगरे क्लिक किये और उसके बाद इन्हों पर्टिकुलर ब्रांड की website पर जैसे LG हो गया sony हो गया इन सब की ब्रांड की website पर भी mentioned है कि आप online किन किन seller के थ्रू ले सकते हैं जिसके अंदर आपको पर्टिकुलर ली पूरी complete warranty मिलती है कोई भी issue नहीं आता है तो उसी तरह से मैंने भी verified Omnitec retail जो की seller है वहाँ पर flip card पर उन से लिया था तो मुझे काफी कोई समस्या नहीं आई है और इसमें आज दिन तक जो भी products करीद है उसमें कभी कोई समस्या नहीं आती है अगर आपका seller जो है वह verified है तो इस तरह से वह ले गए अब हम बात करते हैं कि इसकी installation की तो installation की बात करें तो यहां पर एक आपका प्लस पॉइंट यह हो जाता है इस तरह से installation उन्होंने पूरा complete किया अब जो installation complete होता है उसके बाद आपका demo का time आता है तो demo में भी उन्होंने अपनी तरफ से पूरे features को explain किया काफी अच्छे से और जिन है यहां पर इस washing machine को operate करने में दिक्कत आ रही तो वह भी मैं आपको बता देता हूं कि किस तरह से आप इसको operate कर सकते हैं काफी easy to use है यह washing machine आपको इसके अंदर ज्यादा buttons नहीं मिलते हैं कम ह काफी button है तो वह आपके लिए काफी अच्छा हो जाता है क्योंकि ज्यादा button actual feature तो ज्यादा देते हैं लेकिन जब आप उसको operation में आपको थोड़ा सा उसको उसमें आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है particularly इसके अंदर अगर इस model की बात करें तो आपके पास मिल जात रखन किया उसके बाद आपके particularly एक प्रोग्राम बटन है जिससे आप प्रोग्राम सलेक्ट कर सकते हैं और आपके पास कोई दूसरा मोडल है तो हो सकता है उसके अंदर कुछ प्रोग्राम एक्स्ट्रा या फिर कम ज्यादा हो सकते हैं तो उससे आप अपना program सेलेक्टर से इसके अंदर प्रोग्राम में अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं एक नंबर पर आपका नॉर्मल वोश है जिसके अंदर आपके particularly जो नॉर्मल कपड़े होते हैं जिसका जो नॉर्मल डर्ट होती है और उसको आपको दोने के लिए वह जो आपके नॉर्मल वोश का function ह करने हैं आपका कि आपको woollen अगर close को अगर wash करना है तो उसको easy wash आप किस तरह से कर सकते हैं अगर आपको quick wash करना है तो इस तरह से आठ तरह के program इस पर दिये हो हैं वहीं आपका इसको अंदर एक AQA reserve का mode भी मिल जाता है तो AQA reserve पर आपको इसको सबको press करने के लिए Program बट जो सेट करना है नोर्मल हो गया या फिर आपका एक्वरीजर्व हो गया एक्वरीजर्व कि अगर मैं बात करूं तो एक्वरीजर्व में होता है कि जो पर्टिकुलर्ली सारा आप हिंदी में बोलते हैं जकोर ना तो इस तरह से कपड़े जकोरे जाते हैं उसके अंदर ऑर थड़ जो आपका feature होता है वह होता है इस पिन का जिसके अंदर कपड़े सुखाये जाते तो अगर एक वा रिजर्व की बात करें तो आपका spin जो option है वो वहाँ पर available नहीं रहता है इसके अंदर होता है कि जब rinse करने के बाद सबसे last वाला जो पानी होता है तो वहाँ पानी completely washing machine के अंदर ही reserve ले जाता है यह उस पानी को बाहर नहीं करती है otherwise आपका spin करते वक्त उस पानी को बाहर करके और spin कर दिया जाता है तो आपका जो कपड़े है वो आपकी spin नहीं हुए और आपका जो पानी है वो save हो गया और वही next जो आपका cycle चलेगा उसके अंदर काम आ जाएगा अब अगर आप check करना चाते है कि नहीं हमें spin नहीं करना है या फिर कुछ भी ऐसा changes लाना चाते है तो उसके लिए आपको यहां पर इधर दो बटन्स हो रहे है जो कि एक पर्टिकुलरली वोट जो वोटर लेवल है उसको decide करने के लिए है और जो second बटन है वो आपका यह ज time spin होगा या फिर आपका rinse होगा तो यह चीज आप decide करके और कर सकते लेकिन इसको तभी operate करना जब पर्टिकुलरली उसी function के अंदर करना अधर्वाइस आपको program से select करके और start button को प्रेस करना आपकी washing machine automatically आपकी जो पानी है वो उसको लेना intake करना start कर देगी और उसके बाद आ आपको अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है आपकी जो नई washing machine आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसके उदर कपड़े डालिए उसका जो लीड है उसको बंद कीजिए उसके बाद आप power button दबाने के बाद आप start button दबा दीजिए तो आपका नोर्मल बोर पर आ जाएगी और आपकी जो washing है वो start हो जाएगी और particularly अगर वोटर लेवल की बात करें तो अगर आपके कपड़े दूलते वक्त आपको लगता है क्योंकि particularly इसके अंदर in models में क्या होता है कि जो load होता है उसके तैत वो decide कर लेती washing machine कि कि कितना उसको water की intake की ज़रूत है कि इतना tub उसको full करना है लेकिन अगर कपड़े दूलते वक्त आपको लगता है कि पानी कम या ज्यादा है तो आप इसका particularly दूलते वक्त यह बटन काम करेगा water level indicator का तो यहाँ पर आप water level 6 की scale पर decide कर सकते है 1,2,3,4,5,6 की कि कितना आपको इसको fill रखना है तो उसके तहत आपको मिल जाता है lint filter जो lint filter है इसको आपको around 15 days के अंदर clean करना है और हर 2 महीने के अंदर आपको इसकी जो completely tub cleaning करनी है जिसका एक 2 गंटे का procedure होता है जिसके अंदर आपको tub cleaning जो feature प्रोग्राम है उसके तहत आप इसका tub cleaning भी कर सकते है तो इस तरह से आप इस washing machine को use कर सकते हैं तो जो मेरा review है वो यह रहेगा कि अगर आप LG brand के ओर जा रहे है तो आपको particularly service काफी अच्छी मिल जाती है product काफी अच्छा मिलता है वहीं आपकी warranty जो वह भी आपको काफी longer मिल रही है तो मेरी तरफ से thumbs up है इस washing machine को क्योंकि इसकी जो complete जो इसका काफी अच्छा workflow है और इससे जो completely wash quality जो है वो काफी अच्छी मिली काफी better मिली तो मेरी तरफ से ये काफी सई product है और इसको आप अगर purchase करना चाते हैं तो आप इसको ले सकते हैं 2021 के अंदर ये काफी latest model है जो की latest 2020 में ही launch हुआ था तो इस washing machine को आप ले सकते हैं इसके लावा अगर आप कोई और washing machine लेना चाते हैं या फिर आपका कोई और different budget है तो उसके लिए भी मैंने आपको product buying guide के अंदर completely मेरी website पर समझा रखा है तो उसका link जो है वो भी आपको वीडियो के description में मिल जाएगा ताकि आप जा करके check कर सके कि यह model कौन सा है जो कि इसका जो particular model था NDDLGA इस type का कोई model था त तो मैं इससे completely satisfied हूँ और जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको गबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि अगर आपके पास wrong product या फिर आपका manufacturing defect वाला अगर defective product भी आ जाता है तो आपको इसको easily replace करवा सकते है replacement policy के तार तो इस तरह से आप इन particular बातों को ध्यान रखते गाइड को discuss करते रहते हैं particular models को भी discuss करते हैं तो चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो के अंदर जो इत्ती सारी information दीए वो अगर आपको helpful लगी है तो आप इस वीडियो को like जरूर कीजिए और हमार साथ जूट जाएए अपना जो subscribe button प्रेस कीजिए और इसको share कीजिए अगर आप किसी particular person को भी recommend करना चाते हैं या product को तो आप उन्हें share कर सकते हैं और आप इस वीडियो के नीचे comment करके हमसे पूछ सकते हैं अगर आप particular किसी range के अंदर कोई product खरीदना चाते हैं त तो फिलाल के लिए आज किस वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी ओर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिन